बांका जिला में कोर्णा पजेट्री मिलने के बाद अधिकारी अम स्वास्तिकर्मी पूरी तरह से मुस्तेद होकर परखंड के बिभिन पंचायतों में नजर बनाते वे सतरक्ता बरत रहे हैं इसी कड़ी में रवीबार के दीन सीओ सुनील कुमार साब बीडियो सस्ती कुमारी रैफर अस्पताल के प्रभारी डॉक्टर अभेपरकास चौधरी अवम थाना ध्यच कुमार सन्नी के नेत्र तुमें कुसमाहा पंचायत के मैनमा अवम नवटोलिया गाउं को सनेटाइच कि बताते चले बिगद 22 सप्रेल को अमरपूर छित्र के कौसलपूर गाउं में एक यूबक में कोरोना परजिट्रिप के लक्षन पाया गया था यूबक मुंबई के धारावी से एंबूलेंस के दोरा भागलपूर पहुँचा था जहां माया गण्ज में जाज के लिए यूबक को रोक लिया गया था इसी एंबूलेंस में अवरपूर थाना च्छेतर के मैनमा गाउं के एक यूबक अपनी मा के सब को लेकर आया था थाना ध्यच कुमार सन्नी ने मैनमा गाउं ये नमटोलिया गाउं के ग्रामियों से मास्क पहनने और अपने अपने घरों में रहने की अपील की। और इसके अलावा जो हम लोग को यहां वेवस्था में कहा जाएगा वो हम लोग तुरत करवाएंगे। मास्क वगर अगर दिलवाना है तो हम लोग उसको भी प्रवाइड करेंगे। लोगडाउन के बज़ा से खाने पेने में हो रहे दिक्कत के करण छपरा से चले 13 मजदूरों को बाका जिले में 14 दिनों के लिए कुरेंटीन किया गया है। बंगाल के 13 मजदूर गुरुवार को सैकिल से ही अपने घर बंगाल के मुर्सिदाबाद के लिए निकले थे। बाका के सामुदाइक स्वास्ते केंद्र बाका की सीवा में प्रवेश्ट करने से पहले इने कहीं नहीं रोका गया। अध्यच और चिकित्सा प्रभारी सहित अन्यकर्मियों को लेकर पुन्सिया पहुँचे और सभी को रज़ौन अस्पताल लाया गया। इन्हें किसी परकार की कोई तकलीफ नहीं होगी। के वहनों के चालकों की स्कैनिंग कर रही है। और पर मजिस्टेट सतीस कुमार एसाई राके सरंजन दलबल के साथ तैनात है। वहीं इसका असर पंजवारा बजार की स्टलकों पर भी देखने को मिल रहा है जहां सन्नाटा पसरा हुआ है। झाल झाल